नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel ITI 360 degrees में। जो छात्र CITS के फॉर्म का इंतज़ार कर रहे हैं, फ़िलहाल आज 19 तारीख है, आज फॉर्म आना है, उसका लिंक अभी एक्टिवेट नहीं हुआ है। लिंक जैसे ही एक्टिवेट होगा तो मैं आप सभी छात्रों को फॉर्म भरना बताऊंगा, सही तरीका क्या है वो मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है जो कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने जा रहा हूँ। यदि आपने ये वीडियो बहुत ध्यान से नहीं देखा, इस पर गौर नहीं किया तो निश्चित है कि आपका फॉर्म है वो गलत हो जाएगा। तो फॉर्म भरने से पहले इस वीडियो को ज़रूर देख लें। मेरी सभी छात्रों से यही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखें। ये वीडियो क्या है, इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपकी अगर ITI की कोई ट्रेड है तो जो भी ट्रेड है, जैसे कोपा ट्रेड है आपकी, तो CTI में जो किस ट्रेड में आप CITS में किस ट्रेड में आप अप्लाई करेंगे। तो क्योंकि CITS में कोपा की ट्रेड तो होती नहीं है, अब आप ITI की कोपा ट्रेड है और CITS में किस ट्रेड में अप्लाई करेंगे। ऐसी बहुत सारी ट्रेड हैं जो CITS में नहीं है, तो आपको किस ट्रेड में अप्लाई करना है वही इस वीडियो में बताऊंगा। आपकी कोई ITI की ट्रेड है और CITS में किस में अप्लाई करना है तो मैं उसको आपको बता दे रहा हूँ। तो इसकी एक लिस्ट है, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। लिस्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं, CTS मतलब ये ITI की ट्रेड है, यहाँ पर आप ITI mention कर लीजिए। और दूसरा जो इधर है वो है आपका CITS। तो CITS जो है वो आपका जो है यहाँ पर लिखा है और CTS मतलब ITI यहाँ पर है। तो ITI की ट्रेड जैसे आपका जो है एग्रीकल्चरल ड्राफ्टमैनशिप है, तो इसमें आप एग्रीकल्चरल ड्राफ्टमैन में अप्लाई करेंगे। चलिए और मैं आपको दिखा दे रहा हूँ इस लिस्ट में, आपको ये लिस्ट मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, ताकि आपको जो है ये लिस्ट आपको डाउनलोड करके और जब आप फॉर्म अप्लाई करेंगे तो वहाँ आपकी ट्रेड कौन सी CITS के लिए कौन सी ट्रेड के लिए अप्लाई करना है वो आपको पता चल जाएगा। तो ये ITI की ट्रेड है। जैसे कि मैं एग्जांपल दे दे रहा हूँ, जैसे कि IT trade वाले हैं तो वो computer hardware and networking maintenance में अप्लाई करेंगे CITS में। ऐसे ही ICTSM वाले जो बच्चे हैं जो ITI से ICTSM से ITI किए हैं तो वो computer hardware and networking maintenance में अप्लाई करेंगे CITS के लिए। फिर ये है computer hardware and networking maintenance वाले भी computer hardworking and networking maintenance में ही अप्लाई करेंगे। चलिए आगे मैं आपको लेके चलता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नेक्स्ट जो है, जो कोपा वाले बच्चे हैं वो कोपा CITS में वो लोग कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन नाम की एक ट्रेड होती है उसमें अप्लाई करेंगे, क्योंकि कोपा ट्रेड वहाँ पर नहीं है। ITI में तो कोपा है पर CITS में उनके लिए कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन में ही जाके CITS करना है, मतलब CTI करना है। दूसरा है डेटा सिस्टम असिस्टेंट, तो ये वाले भी कंप्यूटर सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन में ही जाके अप्लाई करेंगे। वैसे ही ऐसे ही आप यहाँ पर देख सकते हैं जो बेसिक कॉस्मेटोलॉजी वाले ITI की ट्रेड है तो वो CITS में भी उनको बेसिक कॉस्मेटोलॉजी में ही अप्लाई करना है। हेयर एंड केयर स्किन वाले को भी बेसिक कॉस्मेटोलॉजी में ही CITS करना है। तो ऐसे ही यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ITI की ट्रेड है, यहाँ पर ड्राफ्टमैन सिविल और सर्वेयर, ये दोनों ड्राफ्टमैन सिविल में ही CITS में अप्लाई करेंगे। और ड्राफ्टमैन मैकेनिकल है तो ड्राफ्टमैन मैकेनिकल में ही अप्लाई करेगा। ड्रेस मेकिंग का ITI कोई किया है तो ड्रेस मेकिंग के CITS में ही अप्लाई करेगा। अब जैसे यहाँ पर बहुत ही फेमस ट्रेड है एक इलेक्ट्रीशियन और दूसरा है वायरमैन। तो इलेक्ट्रीशियन भी इलेक्ट्रीशियन से CITS करेगा और वायरमैन भी इलेक्ट्रीशियन से CITS करेगा। तो जहाँ पर CITS के कोर्स के लिए अप्लाई करना होगा, ट्रेड आएगा, जब मैं आपको फॉर्म भरना बताऊंगा तो वायरमैन वाले भी इलेक्ट्रीशियन में ही CITS के लिए अप्लाई करेंगे। ऐसे ही यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक है, इलेक्ट्रॉनिक्स कंज्यूमर जो मैकेनिक इलेक्ट्रॉनिक्स कंज्यूमर अप्लायंसेज है और ये टेक्नीशियन पावर इलेक्ट्रॉनिक्स सिस्टम है। ये तीनों जो ट्रेड हैं, ये तीनों ट्रेड जो हैं इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक में CITS करेंगे। ऐसे यहाँ पर आप पूरी ट्रेड देख सकते हैं, कौन सी ट्रेड जो है वो किस में अप्लाई करेगा। तो यहाँ पर बहुत ही प्रसिद्ध ट्रेड है एक, जैसे वेल्डर है, वेल्डर में कई ट्रेड हैं, तो ये सारी जो ट्रेड है वो सारी वेल्डर में जाएंगी। ऐसे यहाँ पर बहुत ही प्रसिद्ध ट्रेड है एक मैकेनिक मशीनिस्ट एक ट्रेड है यहाँ पर। तो मशीनिस्ट में कई देखिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, मशीनिस्ट ग्राइंडर वाले जो हैं वो मशीनिस्ट ग्राइंडर CITS में अप्लाई करेंगे और मशीनिस्ट वाले जो हैं वो मशीनिस्ट ऑपरेटर है एडवांस मशीन टूल। ये बच्चों से बहुत ज़्यादा गड़बड़ होता है, मेरे खुद के स्टूडेंट हैं जो इसमें गड़बड़ कर चुके हैं, तो वो उनका फॉर्म अच्छे नंबर आए थे पर वो CITS में एडमिशन नहीं ले पाए थे। ये बात आप लोग बहुत ध्यान से देखिएगा, जो मशीनिस्ट के बच्चे हैं वो मशीनिस्ट ग्राइंडर में अप्लाई नहीं करेंगे, वो लोग मशीनिस्ट वाले जो हैं वो machinist operator and advance machine tool में अप्लाई करेंगे। सिर्फ मशीनिस्ट ग्राइंडर वाले जो ITI किए हुए हैं वही सिर्फ CITS के लिए मशीनिस्ट ग्राइंडर में अप्लाई करेंगे और कोई नहीं करेगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। ये लिस्ट जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां पर आप ITI versus CTI trade के नाम से एक PDF होगा, उस पर नीचे लिंक होगा, उस लिंक पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपकी PDF download हो जाएगी। आप लोग ये फॉर्म भरने से पहले इस PDF को ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए और अपनी ट्रेड आपकी जो भी है, यहाँ पर ITI की ट्रेड है, इस वाले कॉलम में पूरी ITI की ट्रेड है और इसमें पूरी CITS की ट्रेड है। आप अपने ट्रेड के अनुसार CITS की कौन सी ट्रेड आपके ट्रेड में आ रही है उसको ज़रूर नोट कर लीजिए, क्योंकि फॉर्म भरने में यहाँ पर छात्रों से बहुत ज़्यादा मिस्टेक होती है और ये सुधार भी नहीं किया जा सकता है। आप अगर मशीनिस्ट के बच्चे होते हैं, जैसे मैं उदाहरण के तौर पे ही बताऊं कि मेरे एक मशीनिस्ट का छात्र था, तो उसने क्या किया था, मशीनिस्ट ग्राइंडर में फॉर्म भर दिया था। जब उसने मशीनिस्ट ग्राइंडर में फॉर्म भर दिया था तो उसका पेपर भी एंट्रेंस एग्जाम में मशीनिस्ट ग्राइंडर का ही आया था और नंबर भी मशीनिस्ट ग्राइंडर के आए थे। तो फिर वो machinist operator and advance machine tool में एडमिशन नहीं ले पाया और उसके पूरी जो मेहनत है वो ख़राब हो गई, एक साल ख़राब हो गया। तो आप लोगों के साथ ऐसा ना हो, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि ये वीडियो बहुत ध्यान से देख लीजिए आप।
और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया है उससे ये PDF download कर लीजिए। आप लोगों के लिए ये बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। तो आशा करते हैं कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगी। और वीडियो अगर पसंद आया हो, जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आपका अगर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करिए, हम आपको आपकी हेल्प करने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।